Hello friends, welcome back to our channel. तो हम लोग बात कर रहे थे घटना चक्र के लेखपाल परीक्षा मार्गदर्शिका सामान्य ज्ञान की पुस्तक के बारे में, और उसी के आज हम आगे बात करेंगे। नेक्स्ट चैप्टर है कंप्यूटर का प्रारंभिक ज्ञान, ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर चैप्टर है। इससे सवाल जो है एक या एक से दो क्वेश्चन जो है इससे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के ये बेसिक से थोड़ा सा मॉडरेट किया गया है, क्योंकि इसमें जो है टोपोलॉजी के भी जिक्र किया गया है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बारे में बताया गया है, शॉर्ट कीज के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो लूसेंट में आपको एक बेसिक नॉलेज मिलता है और उससे कुछ थोड़ा सा इसमें ज़्यादा इम्प्रूव करके डाला गया है, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी के पेपर में जो है थोड़ा सा आजकल के क्या कहते हैं ज़माने में, आजकल के पेपर में थोड़ा सा हार्ड पूछा जा रहा है इसमें, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट चैप्टर है कंप्यूटर का प्रारंभिक ज्ञान, और इसके पहले जो है इसमें बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री यानी कि साइंस की बुक हो चुकी है, तो <clears throat> उसको आप लोग चैप्टर चैनल उसका प्लेलिस्ट बना दिया, आप लोग चैनल पेज पर जाकर उसको देख सकते हैं, ठीक है। अब उसमें जो है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन हो चुका है और बायोलॉजी हो चुका है, ठीक है। इसके बाद अर्थव्यवस्था हो चुका है और इसमें जो है इतनी सारी चीज़ें हो चुकी हैं। आज हम पढ़ेंगे कंप्यूटर का प्रारंभिक ज्ञान, फिर अगले इस वीडियो में हम देखेंगे भारत के इतिहास, फिर इसके बाद विश्व भूगोल और भारत का भूगोल, फिर इसके बाद हम देखेंगे भारत का इतिहास, फिर हम मॉडल पेपर को हल करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को अगर अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। तो <clears throat> देखिए, अगर हम बात करें माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की, तो ये एक सॉफ्टवेयर होता है और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का संक्षिप्त रूप जो होता है वो एम एस ऑफिस इसको कहते हैं, ठीक है, और जिसका उपयोग जो है कार्यालय संबंधित कार्यों में किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो है सॉफ्टवेयर को माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा जो है विकसित किया गया है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सॉरी माइक्रोसॉफ्ट एक कंपनी जो है वो अमेरिकन कंपनी है और इसके संस्थापक हैं पॉल एलन, ठीक है, और बिल गेट्स, यानी कि दो लोग मिलकर जो है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी को स्थापना किया था। तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के कुछ लोकप्रिय पॉपुलर लोकप्रिय अथवा पॉपुलर इसको इंग्लिश में कहते हैं, संस्करण है, वर्जन है, जिसको हम देखे हैं देखेंगे। देखिए नाइन्टी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 97 ये एक हुआ, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2000 तथा 3000 आया। इसके बाद नया वर्जन आया माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सपी, ठीक है। इसके बाद आया माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007, फिर इसके बाद आया माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2019, ठीक है। तो अब इसके बाद देखते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के कुछ भाग हैं, उसको देख लेते हैं। तो उसमें आता है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस है, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक है, माइक्रोसॉफ्ट इन्फोपाथ डिजाइनर है, ठीक है। इसके बाद माइक्रोसॉफ्ट वन वन नोट है और माइक्रोसॉफ्ट पब्लिशर है। इतने सारे जो है इसके भाग होते हैं, पार्ट हैं, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को मुख्यतः दो प्रकार की जो है फॉर्मेटिंग होती है और इसमें पहला होता है करेक्टर फॉर्मेटिंग, दूसरा होता है paragraph formatting. Microsoft Microsoft Word में जो है स्टेटस बार वर्तमान प्रलेख के बारे में जानकारी प्रदान करता है। एम एस वर्ड को रन कमांड द्वारा खोलने के लिए विन वर्ड टाइप करते हैं, ठीक है। प्रिंट प्रीव्यू दस्तावेज यानी कि डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट करने से पूर्व देखने के लिए प्रयोग किया जाने वाला एक फंक्शन होता है, ठीक है, जिसको क्लिक करने पर प्रिंट का प्रीव्यू दिखाएगा। इसके बाद प्रिंट को क्लिक करेंगे तो प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड <clears throat> सभी विशेषताओं से युक्त एक शब्द प्रक्रमण यानी कि वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम होता है, ठीक है। और वर्ड की बात करें तो इसमें दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट जैसे कि पत्र है, विवरण है, संदेश है आदि को बनाने अथवा उन पर उन पर कार्य करने में जो सहायता प्रदान करता है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो है शब्दकोश फंक्शन द्वारा वाक्य विन्यास में हुई गड़बड़ी की जांच कर उसमें सुधार किया जा सकता है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के जो है विंडो के प्रमुख भाग जान लेते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की विंडो जो होती है उसके प्रमुख भाग जान लेते हैं। तो देखिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के जो डॉक्यूमेंट्स का नाम जो है टाइटल जो होता है वो टाइटल बार में दर्शाया जाता है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो डॉक्यूमेंट्स होता है उसका नाम कहाँ पर होता है तो टाइटल बार में दर्शाया जाता है। फाइल टैब के प्रयोग द्वारा जो है फाइल की जानकारियों को व्यवस्थित कर किया जाता है और यह फंक्शन दस्तावेजों को सुरक्षित करने, साझा करने एवं प्रिंट करने की सुविधाएं भी प्रदान करता है। इसके बाद क्विक एक्सेस बार यानी कि tool bar, quick access tool bar के अंतर्गत जो है सुरक्षित करना, अंडू तथा रीडू का जैसे निर्देश जो है प्रदर्शित होते हैं, ठीक है। प्रविष्ट बिंदु स्क्रीन पर दिखाई देने वाली वो लाइन है जो आपके द्वारा टाइप किए गए टेक्स्ट को प्रदर्शित करता है। स्क्रॉल बार जो होता है वो दस्तावेजों को ब्राउज करने की सुविधा प्रदान करता है। स्टेटस बार जो है स्क्रीन पर प्रदर्शित हो रहे आ, स्टेटस बार स्क्रीन पर जो प्रदर्शित हो रहे दस्तावेज है, क्षेत्र है यानी कि डॉक्यूमेंट एरिया का वर्णन करता है एवं इंसर्टन पॉइंट की स्थिति जो है लोकेशन को दिखाता है, ठीक है। अब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है शॉर्टकट कुंजियाँ और उनके कार्य के बारे में जान लेंगे, ठीक है। शॉर्टकट की हैं जो कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में प्रयोग किया जाता है। तो पहला है कंट्रोल ए, ठीक है। इसका प्रयोग जो है पेज पर उपस्थित टेक्स्ट, इमेज और तालिका यानी कि चार्ट इत्यादि को एक साथ चयनित किया जाता है, ठीक है। यानी कंट्रोल इमेज सेलेक्ट ऑल किया जाता है, पूरा जितना भी है सब कुछ सेलेक्ट हो जाता है।
माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। दूसरा फंक्शन की है कंट्रोल बी, जो कि चयनित टेक्स्ट जैसे शब्द, सेंटेंस या परिच्छेद यानी कि पैराग्राफ इत्यादि को बोल्ड करने के लिए कंट्रोल बी का प्रयोग करते हैं। कंट्रोल सी का प्रयोग जो है पेज पर उपस्थित चयनित सामग्री की प्रतिलिपि यानी कि कॉपी कॉपी बनाता है। वो किससे बनता है, कंट्रोल प्लस सी कर देंगे तो वो कॉपी हो जाएगा, कॉपी बना लेगा, ठीक है। कंट्रोल प्लस डी की बात करें तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स को खोलने के लिए जो है कंट्रोल प्लस डी का प्रयोग करते हैं। कंट्रोल प्लस ई का प्रयोग चयनित टेक्स्ट को पेज के मध्य में करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल एफ का प्रयोग किसी टेक्स्ट को खोजने, सर्च या फाइंड करने में करते हैं, ठीक है। कंट्रोल प्लस जी का प्रयोग जो है गो टू डायलॉग बॉक्स को खोलने के लिए होता है और इस फंक्शन के प्रयोग द्वारा दस्तावेज में किसी विशेष पेज, हेडिंग, सेक्शन इत्यादि का नाम जो है एंटर कर उस जगह पर सीधे पहुंचा जा सकता है कंट्रोल प्लस जी द्वारा, ठीक है। कंट्रोल प्लस एच द्वारा जो है इसका प्रयोग रिप्लेस डायलॉग बॉक्स को खोलने में किया जाता है, ठीक है। और रिप्लेस डायलॉग बॉक्स द्वारा जो है दस्तावेज के विशेष टेक्स्ट, स्पेसिफिक टेक्स्ट को एक किसी दूसरे टेक्स्ट से बदलकर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद कंट्रोल प्लस आई का प्रयोग चयनित टेक्स्ट को इटैलिक फॉन्ट में जो है किया करने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस जे का प्रयोग चयनित पैराग्राफ को जो है समायोजित यानी कि जस्टिफाई करने के लिए करते हैं। इसके बाद कंट्रोल प्लस एल की बात करें तो किसी चयनित टेक्स्ट को पेज पर बाईं अथवा संरेखित करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस एम की बात करें तो चयनित टेक्स्ट को मध्य में करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। कंट्रोल प्लस एन की एन का प्रयोग जो है नए दस्तावेज फाइल को खोलने में करते हैं, ठीक है। कंट्रोल प्लस ओ का प्रयोग कंप्यूटर में पहले से सुरक्षित वर्ड डॉक्यूमेंट को खोलने में किया जाता है। कंट्रोल प्लस पी का प्रयोग वर्ड दस्तावेजों को प्रिंट करने में किया जाता है। कंट्रोल प्लस क्यू का प्रयोग चयनित टेक्स्ट को बाईं और बाईं ओर संरक्षित करने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस are का प्रयोग चयनित टेक्स्ट को दाईं ओर संरक्षित करने के लिए करता है। कंट्रोल प्लस एस का प्रयोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दस्तावेजों को सुरक्षित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस यू जो है चयनित टेक्स्ट को रेखांकित यानी कि अंडरलाइन करने के लिए इसके का प्रयोग करते हैं। कंट्रोल प्लस बी डॉक्यूमेंट्स के कट या कॉपी की गई सामग्री को पेस्ट करने में किया जाता है, ठीक है। इसके बाद कंट्रोल प्लस डब्लू की बात करेंगे तो ये जो है माइक्रोसॉफ्ट में एम एस वर्ड से में खुले हुए दस्तावेजों को बंद करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। कंट्रोल प्लस वाई का प्रयोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में रीडो करने के लिए जो है किया जाता है, ठीक है। और जिस प्रकार अंडो के प्रयोग द्वारा स्टेप बाय स्टेप पीछे की ओर जाते हैं, उसी प्रकार रीडो का प्रयोग जो है स्टेप बाय स्टेप आगे आने के लिए करते हैं, ठीक है।
आगे कंट्रोल प्लस जेड का प्रयोग जो है वर्ड में अंडू करने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। कंट्रोल प्लस बड़े बड़ा ब्रैकेट का प्रयोग जो है इस शॉर्टकट के का प्रयोग चयनित टेक्स्ट का फॉन्ट आकार एक पॉइंट बढ़ाने में करते हैं। कंट्रोल प्लस बड़े ब्रैकेट इस टाइप के प्रयोग को, इस टाइप के शॉर्टकट के को प्रयोग जो है चयनित किसी टेक्स्ट के फॉन्ट आकार को एक पॉइंट घटाने में किया जाता है। इसके बाद कंट्रोल प्लस स्पेस का प्रयोग जो है चयनित टेक्स्ट में हुई किसी प्रकार की फॉर्मेटिंग को हटाने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस डिलीट का प्रयोग जो है आ, माउस की वर्तमान स्थिति के दाईं ओर जो है का शब्द हट जाता है, ठीक है। कंट्रोल प्लस इंटर का प्रयोग वर्ड दस्तावेज के एक पेज ब्रेक सम्मिलित हो जाता है और वर्ड दस्तावेजों में पेज ब्रेक सम्मिलित होने के पश्चात जो है पैराग्राफ अगले पेज पर चला जाता है। कंट्रोल प्लस होम का प्रयोग जो है go to beginning of document अर्थात इसके द्वारा दस्तावेजों की शुरुआत पहुंच जाते हैं, ठीक है। कंट्रोल प्लस इंड का प्रयोग go to end of document अर्थात इस कुंजी का प्रयोग हम दस्तावेज के अंत में पहुंच जाते हैं। कंट्रोल प्लस पेज अप का प्रयोग जो है हम वर्ड वर्ड दस्तावेज में पिछले पृष्ठ के शीर्ष पर पहुंच जाते हैं अर्थात go to the top of previous page हो जाता है, ठीक है। कंट्रोल प्लस पेज डाउन का प्रयोग द्वारा हम जो है वर्ड दस्तावेज के अगले पृष्ठ पर पहुंच जाते हैं अर्थात go to the top of the next page होता है। इसके बाद कंट्रोल प्लस एफ टू का प्रयोग जो है संक्षिप्त कुंज इस संक्षिप्त कुंजी के प्रयोग द्वारा रिबन को दिखाया गया एवं छिपाया जा सकता है, ठीक है। Control plus F ten F ten का प्रयोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की एप्लीकेशन विंडो को जो है मैक्सिमाइज कर सकते हैं, ठीक है। Control plus shift plus C का प्रयोग जो है चयनित टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग की प्रतिलिपि बनाकर उसे किसी दूसरे टेक्स्ट पर लागू किया जा सकता है, ठीक है। इसके बाद control plus shift plus D का प्रयोग चयनित टेक्स्ट को दो बार रेखांकित करने के लिए किया जाता है। Control plus shift plus G का प्रयोग वर्ड में काउंट डायलॉग बॉक्स खोला जाता है इससे, जहां पर डॉक्यूमेंट्स के शब्द, पृष्ठ और पैराग्राफ के लाइनों को गिना जा सकता है। अगला है control plus shift plus L का प्रयोग जो है बुलेट बिंदु सम्मिलित किया जाता है, यानी कि बुलेट पॉइंट जो होता है उसको control plus shift plus L के द्वारा सम्मिलित किया जा सकता है, ठीक है। Control plus shift plus T का प्रयोग टेक्स्ट में हैंगिंग इंडेंट को हटाने के लिए जो है प्रयोग करते हैं। Control plus alt control plus alt plus C का प्रयोग दस्तावेजों में कॉपीराइट प्रतीक का सिंबल बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। Control plus alt plus T का प्रयोग वर्तमान समय में वर्ड दस्तावेज में सम्मिलित किया जा सकता है, ठीक है। इसके बाद कंट्रोल प्लस शिफ्ट नहीं shift plus A L T plus D का प्रयोग वर्ड दस्तावेज में दिनांक को सम्मिलित किया जा सकता है। एल टी प्लस फाइव का प्रयोग, एफ फाइव का प्रयोग जो है एम एस वर्ड के एप्लीकेशन विंडो को रिस्टोर किया जा सकता है। तो इस तरीके से ये कुछ शॉर्ट कीज हुई हैं जो कि वर्ड में प्रयोग किया जाता है। अब एम एस वर्ड में किसी शब्द को चयनित करने के लिए उस शब्द पर डबल क्लिक किया जाता है। एम एस वर्ड में किसी पैराग्राफ को चयनित के लिए उस परिच्छेद पर तीन बार क्लिक किया जाता है, ठीक है। स्प्रेडशीट, स्प्रेडशीट में प्रथम सेल का पता जो है ए वन होता है, उसका एड्रेस जो होता है ए वन होता है स्प्रेडशीट में, ठीक है। इसके बाद यानी कि एक्सेल जिसको कहते हैं, वर्ड रैप का अर्थ होता है टेक्स्ट का स्वतः अगली लाइन में पहुंचना, ठीक है। स्पेलिंग चेक करने का शॉर्टकट की की बात करें तो एफ सेवन है, ठीक है। एफ सेवन जो होता है वो स्पेलिंग चेक करने की शॉर्टकट की होती है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में वाटरमार्क विकल्प जो है पेज लेआउट टैब होता है, ठीक है। पेज लेआउट टैब जो होता है वो वाटरमार्क का विकल्प होता है। व्यू मेनू, व्यू मेनू में जो है स्प्लिट विकल्प का ऑप्शन का कार्य जो है विंडो के दो भागों में विभाजित करना है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 में टेक्स्ट अलाइनमेंट की संख्या चार है। हेडर पृष्ठ का सबसे ऊपरी भाग होता है और इसे पृष्ठ के सबसे ऊपरी किनारे में जोड़ा जाता है। हेडर का प्रयोग दिनांक, समय एवं पृष्ठ संख्या डालने के लिए किया जाता है। फुटर पृष्ठ पेज का सबसे निचला जो है भाग होता है और यह पृष्ठ के सबसे निचले किनारे में जोड़ा जाता है। पृष्ठ संख्या, फुटनोट आदि डालने के लिए फुटर का प्रयोग करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के दस्तावेजों में किसी विशिष्ट शब्द को ढूंढने के लिए एवं उसे बदलने के लिए फाइंड एंड रिप्लेस का प्रयोग करते हैं। मर्ज सेल का प्रयोग एक से अधिक सेल को चयनित कर एक सेल में जोड़ने के लिए किया जाता है, अर्थात मर्ज सेल का अर्थ होता है एक से अधिक सेल को मिलाकर एक सेल बनाना होता है। स्प्लिट सेल की बात करें, इसका प्रयोग एक सेल को अधिक एक से अधिक सेल में विभाजित करने के लिए करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का एक्सटेंशन नाम क्या है? डॉट डी ओ एक्स है, डी ओ सी एक्स है, ठीक है, dot D O C X है। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है, आपको ये याद रखना है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का एक्सटेंशन का नाम होता है dot D O C X. आगे एम एस वर्ड में टेक्स्ट को चयनित करने पर मिनी टूल बार स्वतः प्रदर्शित होता है। एम एस वर्ड दस्तावेजों को पासवर्ड से सुरक्षित रख करने के लिए जो है इनक्रिप्टेड दस्तावेज विकल्प का प्रयोग करते हैं। इसके बाद माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में वेब लेआउट का तात्पर्य जो होता है दस्तावेजों को वेब पेज के रूप में देखने से होता है। एरियल एक प्रकार की फॉन्ट शैली है। सबसे छोटा फॉन्ट का आकार जो होता है वो एट होता है एवं सबसे बड़ा फॉन्ट का आकार जो होता है वो बहत्तर होता है। इसके बाद माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट की बात करें तो इसको माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन द्वारा विकसित किया गया। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट एक ग्राफिक प्रस्तुतिकरण प्रोग्राम है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के प्रस्तुतिकरण को जो है स्लाइड शो के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। पावर पॉइंट के प्रत्येक प्रस्तुतिकरण में स्लाइड्स का एक क्रम के अनुसार स्क्रीन पर प्रदर्शित होना स्लाइड शो कहलाता है, ठीक है।
Cut copy paste, cut copy अथवा पेस्ट करने के लिए एडिट मेनू का चयनित किया जाता है। उपयोगकर्ता दस्तावेज यूजर डॉक्यूमेंट को जो नाम देता है उसको फाइल नेम कहते हैं। डॉक्यूमेंट्स में जो चिन्हित निश्चित स्थल या लोकेशन पर पहुंचने के लिए बुक मार्क का प्रयोग किया जाता है। फुट नोट्स अथवा एंड एंड नोट्स का उपयोग जो है रेफरेंस के लिए करते हैं। कई क्रमिक निर्देश के स्थान पर एक ही शॉर्टकट को निर्धारित करना मैक्रो कहलाता है। सामान्यतः अलाइंड, अलाइन टेक्स्ट को कॉलम में रखने की प्रक्रिया जो है जस्टिफाइड होती है। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में कुछ होने वाले महत्वपूर्ण शॉर्टकट की की बात करेंगे तो देखिए कंट्रोल प्लस एन से अब इसमें जो है पावर पॉइंट के बारे में वो जब था वो था माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के बारे में, ठीक है। तो कंट्रोल प्लस एन से जो है नया प्रस्तुतिकरण बनाने के लिए यानी कि न्यू प्रेजेंटेशन करने के लिए कंट्रोल प्लस एन करते हैं। A L T H F या एस चयनित किए गए टेक्स्ट का फॉन्ट आकार बदलने में इसका प्रयोग करते हैं। आल्ट प्लस डब्ल्यू क्यू जो है जूम डायलॉग बॉक्स को खोलने कर करता है। और इसके बाद कंट्रोल प्लस एक्स का प्रयोग जो है स्लाइड या टेक्स्ट को कट करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस जेड का प्रयोग जो है अंतिम लास्ट, अंतिम या लास्ट में किए गए कार्य को जो है पूर्ववत करना कंट्रोल प्लस जेड का प्रयोग करते हैं। कंट्रोल प्लस एस का प्रयोग जो है प्रेजेंटेशन को सुरक्षित करने के लिए करते हैं। L T plus G H इसको प्रस्तुतिकरण में थीम सम्मिलित करते हैं, ठीक है। आल्ट प्लस एच को जो है प्रेजेंटेशन के स्लाइड का नक्शा या खाका तैयार करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। पेज डाउन की बात करें तो अगली स्लाइड के पर जाने के लिए, पेज अप की बात करें तो पिछली स्लाइड पर जाने के लिए करते हैं। एल टी प्लस एच का प्रयोग होम टैब पर जाने के लिए करते हैं। एफ फाइव का प्रयोग जो है स्लाइड शो को शुरू करने के लिए करते हैं। स्केप का प्रयोग जो है स्लाइड शो को समाप्त करने के लिए करते हैं। और इसके बाद अगर कंट्रोल प्लस क्यू की बात करें तो पावर पॉइंट को बंद करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का विस्तारित प्रोग्राम है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है एक विस्तारित प्रोग्राम होता है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है आंकड़ों को संगठित अथवा व्यवस्थित करने, गणनाओं को पूरा करने, निर्णय लेने, आंकड़ों का ग्राफ तैयार करने पर वेब के आंकड़ों द्वारा जारी करने, वेबसाइट पर आंकड़ों के साथ काम करने की सुविधा प्रदान करता है। एम एस एक्सेल जो है सभी आंकड़ों को रो अथवा कॉलम में व्यवस्थित करता है। कॉलम अथवा रो को व्यवस्थित करने के रूप में वर्ड वर्कशीट कहते हैं। एक्सेल स्प्रेडशीट की मूल इकाई होती है, उसको क्या कहते हैं, सेल कहा जाता है, ठीक है। मूल इकाई होती है स्प्रेड की, स्प्रेडशीट की, जिसको सेल कहते हैं। एक्सेल में चयनित किए गए सेल रेंज से एक चार्ट बनाने में एफ इलेवन कुंजी का प्रयोग करते हैं। एक्सटेंड कोड जो को ऑन ऑफ करने में एफ एट कुंजी का प्रयोग किया जाता है।
एक्टिव सेल में जो भी टेक्स्ट या फार्मूला इंटर किया जाता है वो फार्मूला बार में प्रदर्शित होता है, ठीक है। स्प्रेडशीट एक प्रो, कंप्यूटर प्रोग्राम है जो रो अथवा कॉलम, रो एवं कॉलम से बनी फाइल की तरह होता है। स्प्रेडशीट में अंकगणितीय सूत्रों के द्वारा कई प्रकार की गणनाएं की जाती हैं। स्प्रेडशीट को जो है वर्कशीट भी कहा जाता है। स्प्रेडशीट जो है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का कार्यकारी क्षेत्र होता है। स्प्रेडशीट की रचना जो है, स्प्रेडशीट का डिजाइन ग्राफ पेपर के समान होती है जो पंक्तियों या कॉलम में विभाजित होती है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की संपूर्ण वर्कशीट स्प्रेडशीट में जो है दो सौ छप्पन कॉलम होते हैं, ठीक है। स्प्रेडशीट या वर्कशीट में स्थित खानों को सेल कहा जाता है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कर्सर को सेल पॉइंटर कहते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की विंडो मुख्यतः तीन स्प्रेडशीट की होती है स्प्रेडशीट की होती है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंतर्निर्मित सूत्र होते हैं जो विभिन्न प्रकार की गणनाओं से परिणाम प्राप्त करने में प्रयोग होते हैं। फंक्शन को सेल में जो है चिन्ह, फंक्शन को सेल में बराबर चिन्ह के साथ लिखा जाता है और इसके आ, इसके पश्चात जो है फंक्शन का नाम अंत के छोटे अंत में छोटे कोष्टक के अंदर वांछित डिजायर्ड सेल रेंज में जो है परिभाषित करता है, ठीक है। एक्सेल में फाइनेंशियल फंक्शन जो होता है उसका प्रयोग लोन अमाउंट, ब्याज दर आदि की गणनाएं करने में करते हैं। एक्सेल के मुख्य फाइनेंशियल फंक्शन है D B, D D B, P M T, N P E R, F V, rate आदि हैं, ठीक है। एक्सेल के गणित और त्रिकोणमितीय फंक्शन द्वारा गणितीय एवं त्रिकोणमितीय गणनाएं की जाती हैं और इसके प्रमुख फंक्शन की बात करें तो I N T, round, trunc, mod, power, sum, A sin, A C O S, P I आदि होते हैं। एक्सेल में स्टैटिकल फंक्शन द्वारा सांख्यिकी से संबंधित गणनाएं की जाती हैं और इसके फंक्शन निम्न हैं: average, forecast, frequency, max, median, trend, mode आदि होते हैं। इंटरनेट इंटरनेट जो है नेटवर्कों का नेटवर्क होता है। इंटरनेट विश्व में फैले हुए विभिन्न कंप्यूटर नेटवर्कों को आपस में जोड़ने से बना विश्वव्यापी नेटवर्क है। इंटरनेट का सर्वप्रथम प्रयोग अमेरिका में सेना के लिए किया गया था, ठीक है। तो सर्वप्रथम इंटरनेट का प्रयोग किसके लिए किया गया था? अमेरिका में किया गया था सेना के लिए। वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में अमेरिकी रक्षा विभाग द्वारा अर्पानेट यानी कि advance research project agency network, इसको शॉर्ट में अर्पानेट का नाम का एक नेटवर्क बनाया गया जो विश्व का पहला नेटवर्क कहा जाता है। चित्र संदेश यानी कि वीडियो मैसेज निजी इनबॉक्स में तीस दिनों तक संचित रहता है। ब्लॉग शब्द जो है दो शब्दों वेब लॉग और संयोजन है, ठीक है। वेब लॉग का संयोजन जो है ब्लॉग बना है, ठीक है। ईमेल का आविष्कार उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था और वह नेटवर्क जिसका प्रयोग किसी संगठन में लैन एवं वैन के कंप्यूटरों को एक दूसरे से जोड़ने में करते हैं उसे इंट्रानेट कहते हैं, ठीक है।
इंटरनेट के लिए प्रयुक्त नियम और निर्देश दिशा निर्देशों के समूह को तकनीकी रूप से नेटिकेट कहते हैं, ठीक है। अब आगे है पेज, वेब पेज जो है रीलोड करने हेतु जो है रिफ्रेश का बटन दबाया जाता है। वेब पेज एक दूसरे से हाइपरलिंक द्वारा जुड़े होते हैं। इंटरनेट एक्सप्लोरर वेब ब्राउजर होता है, ठीक है। Internet corporation for assigned name और नंबर की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानवे में इंटरनेट पर आईपी पता यानी कि आईपी एड्रेस और डोमेन नेम प्रदान करने और उसके मानकों का निर्धारण करने के लिए किया गया। कंप्यूटर तथा इंटरनेट के द्वारा किया गया गैरकानूनी कार्य जो होता है वो साइबर क्राइम कहलाता है। वेबसाइट एक्सेस करने के पश्चात सबसे पहला जो पेज दिखाई देता है उसे होम पेज कहा जाता है। किसी समस्या को सुलझाने की व्यवस्थित प्रक्रिया जो होती है वो ट्रबल शूटिंग होती है, ठीक है। टीसीपी का पूर्ण रूप क्या है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल इसका फुल फॉर्म बनता है टीसीपी का। इंटरनेट से जुड़े कंप्यूटरों को एक विशेष आईपी पता प्रदान किया जाता है जो उस कंप्यूटर की पहचान बताता है। वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि डब्ल्यू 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 का जो है संक्षिप्त रूप है वर्ल्ड वाइड वेब, वेब का, ठीक है। सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित करने के लिए हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है, यानी कि एच टी टी पी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में इसको एच टी टी पी कहते हैं और इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? Hyper text transfer protocol. वो स्थान जहाँ किसी उपयोगकर्ता यानी कि यूजर तथा ऑर्गेनाइजेशन को अपना परिचय या संबंधित सूचना को प्रकाशित करने की स्वतंत्रता होती है, वेबसाइट कहलाता है, ठीक है। आगे बात करेंगे जावा स्क्रिप्ट एक सॉफ्टवेयर भाषा है यानी कि सॉफ्टवेयर लैंग्वेज है जिसका अभिकल्पन सन माइक्रोसिस्टम द्वारा किया गया है, ठीक है। एच पी एच पी का विकास उन्नीस सौ चौरानवे में रासमस लेरफोर्ड द्वारा किया गया था। पी एच पी एक सॉफ्टवेयर लैंग्वेज है और इसका प्रयोग डायनेमिक वेब पेज के विकास में किया जाता था। एच टी एम एल का पूर्ण रूप होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। एच टी एम एल का ये फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज और यह वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू पर एक वेब पेज के अभिकल्पन में प्रयोग होने वाली सॉफ्टवेयर भाषा है, ठीक है। एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज यानी कि एक्स एम एल का यह पूर्ण रूप बनता है एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज का प्रयोग वेब पेज के अभिकल्पना में होता है। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर का संक्षिप्त रूप होता है यू आर एल, यानी कि यू आर एल का फुल फॉर्म बनता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। URL का विकास जो उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ टिम बर्नर्स ली द्वारा किया गया तथा इंटरनेट इंजीनियरिंग टास्क फोर्स द्वारा किया गया था, ठीक है।
आगे है यूआरएल को वेब एड्रेस भी कहते हैं। किसी वेबसाइट अथवा वेब पेज का स्पेसिफिक एड्रेस यूआरएल कहलाता है। नेट सर्फिंग का प्रयोग में होने वाले एप्लीकेशन अथवा प्रोग्राम को वेब ब्राउज़र कहा जाता है, ठीक है। वेब ब्राउज़र को इंटर इंटरनेट नेविगेशन टूल एवं वेब क्लाइंट भी कहा जाता है। जब यूजर इंटरनेट से जुड़कर इंटरनेट पर स्थित वेब पेजों की दी गई जानकारियों को प्राप्त करने के लिए वेब पेजों को खोलता अथवा पढ़ता है तो इसे सर्फिंग कहते हैं। चूँकि यह सर्फिंग इंटरनेट पर होती है अतः इसे नेट सर्फिंग कहते हैं, ठीक है। वेब ब्राउज़र एचटीएमएल में लिखे गए वेब पेजों को इंटरप्रेट, फॉर्मेट और डिस्प्ले करता है। ओपेरा जो है वेब ब्राउज़र मोबाइल फ़ोन एवं पीडीए यानी कि पर्सनल डिजिटल असिस्टेंस में प्रयोग होता है। मोजिला फायरफॉक्स जो है निःशुल्क वेब ब्राउज़र है और यह मोजिला कॉरपोरेशन द्वारा विकसित सॉफ्टवेयर है। मोजिला विंडोज, लाइनक्स आदि प्रचालन तंत्र में प्रयोग होता है, ठीक है। यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम, प्रचालन तंत्र का इंग्लिश है ऑपरेटिंग सिस्टम समझ लीजिए। गूगल क्रोम भी एक वेब ब्राउज़र है और जिसका विकास 2008 में गूगल कंपनी द्वारा किया गया था। गूगल क्रोम सुरक्षा प्रावधानों यानी कि सिक्योरिटी फीचर्स तथा उच्च स्पीड के लिए लोकप्रिय है, ठीक है। निजी नेटवर्क या उससे अनधिकृत पहुंच को रोकने के लिए डिजाइन की गई प्रणाली को जो है फायरवॉल कहा जाता है, ठीक है। इंटरनेट एक्सप्लोरर ग्राफिकल इंटरफेस यानी कि आधारित एक ब्राउज़र है। ग्राफिकल जो है इंटरनेट एक्सप्लोरर ग्राफिकल इंटरफेस आधारित ब्राउज़र है। इंटरनेट एक्सप्लोरर का विकास माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन द्वारा किया गया है। इंटरनेट एक्सप्लोरर एक्सप्लोरर मैकिनटॉश और विंडोज़ प्रचालन तंत्र यानी कि विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के सभी वर्जन पर रन करता है, ठीक है। इसके बाद शॉर्टकट की की बात करेंगे जो कि इंटरनेट पर जो प्रयोग की जाती हैं, ठीक है। अभी मैंने शॉर्टकट की देखी दो चीज़ें, एक तो वर्ड की शॉर्टकट की देखी, इसके बाद पावर पॉइंट की शॉर्टकट की देखेंगे देखी। अब इसके बाद हम देखेंगे इंटरनेट के शॉर्टकट की। जब इंटरनेट प्रयोग किया जाता है तब कौन कौन सी शॉर्टकट की अपनाया जा सकता है। जैसे कि अल्ट प्लस स्पेस का प्रयोग जो है इंटरनेट में मेन मेनू खोलने के लिए करते हैं। एल टी प्लस होम का प्रयोग जो है ब्राउज़र का होम पेज लोड करने के लिए करते हैं। एल टी प्लस इंटर का प्रयोग जो है एड्रेस बार के लिंक को दूसरे एड्रेस बार में खोलने के लिए करता है, ठीक है। कंट्रोल प्लस एच का प्रयोग ब्राउजिंग हिस्ट्री देखने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस एस का प्रयोग खुले हुए पेज को सेव करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस डी का प्रयोग ब्राउजर में खुले हुए वेबसाइट को बुकमार्क में जोड़ने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस पी का प्रयोग खुले हुए पेज को प्रिंट देने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस यू का प्रयोग खुले वेब पेज का स्रोत जो है कोड खोलने के लिए करते हैं। Control sorry shift plus D control plus shift plus delete का प्रयोग जो है ब्राउजिंग हिस्ट्री को डिलीट करने वाली विंडो को खोलने के लिए करते हैं।
कंट्रोल प्लस जे का प्रयोग डाउनलोड हिस्ट्री खोलने के लिए, कंट्रोल प्लस एफ थ्री का प्रयोग जो है वेब पेज पर सर्च करने के लिए, कंट्रोल प्लस एल अथवा अल्ट प्लस डी का प्रयोग एड्रेस बार को जूम करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस माइनस का प्रयोग वेब पेज की सामग्री वेब पेज की सामग्री को जूम आउट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस प्लस का प्रयोग वेब पेज की सामग्री को जूम इन करने के लिए करते हैं। Control plus shift plus tab का प्रयोग इंटरनेट पर पिछले टैब पर जाने के लिए किया जाता है, ठीक है। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू अथवा कंट्रोल प्लस एफ फोर का प्रयोग कंट्रोल को टैब को जो है बंद करने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस एन का प्रयोग नई ब्राउजर विंडो खोलने के लिए किया जाता है। L T plus right arrow का प्रयोग जो है ऑनलाइन वीडियो को आगे अथवा शिफ्ट बैक स्पेस बढ़ाने के लिए, shift shift plus back space बढ़ाने के लिए पेज को रिलोड करने के लिए करते हैं प्रयोग, ठीक है। एफ फाइव का प्रयोग जो है पेज को रिलोड करने के लिए किया जाता है। एल टी एफ फोर का प्रयोग ब्राउजर विंडो को बंद करने के लिए किया जाता है। Control plus shift plus T का प्रयोग गलती से बंद किए गए टैब को दोबारा खोलने के लिए करता है। कंट्रोल प्लस नाइन का प्रयोग ब्राउजर में खुले सभी टैब को अंतिम वाले टैब पर जाने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस ओ का प्रयोग जो है पेज को डिफ़ॉल्ट जूम डिफ़ॉल्ट जूम पर सेट करने के लिए करते हैं। विंडोज की प्लस डी का प्रयोग ब्राउजर को खुले टैब में हाइड तथा शो करने के लिए करते हैं। एफ इलेवन का प्रयोग जो फुल स्क्रीन मोड पर जाने के लिए करते हैं। सर्च इंजन में वांछित सूचनाओं से संबंधित कीवर्ड को खोजने के लिए टाइप किया जाता है तथा यह संबंधित सूचनाओं को खोजकर वेबसाइट पर उनकी सूची प्रदर्शित करता है, ठीक है। अब कुछ महत्वपूर्ण सर्च इंजन की बात कर लेते हैं जो एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सर्च इंजन की बात करें तो उसमें याहू आता है, अल्टा विस्टा है, हॉटबॉट है, वेब क्राउलर है और एक्सस एक्साइट है। ये सारे जो है सर्च इंजन है, ठीक है। इसमें से कोई भी पूछ सकता है ऑप्शन में। फ्रेज सर्च में शब्दों को इन्वर्टेड कामा के अंतर्गत रखा रखा जाता है। इस तरीके से इन्वर्टेड कामा लगता है और ये उस वेब पेज को दर्शाता है जिसमें पूरा फ्रेज एक साथ उपस्थित होता है। वाइल्ड कार्ड का विशेष चिन्ह जो है, वाइल्ड कार्ड वह विशेष चिन्ह होता है जो सूचना या वेब पेज को खोलने के दौरान कीवर्ड का साथ प्रयोग किया जाता है। प्रश्न चिन्ह, एस्टोरिस्क इसके उदाहरण है, ठीक है। इंटरनेट पर किसी सर्वर को प्रतिक्रिया देने में लगा समय जो है कि लगा समय क्या कहते हैं कि जांच पिंग कहलाता है, ठीक है। इंटरनेट पर किसी सर्वर को प्रतिक्रिया देने में लगा समय को जांच पिंग कहा जाता है, ठीक है। इस इसके द्वारा विशेष आईपी पते वाले कंप्यूटर या उपकरण की उपलब्धता की जांच की जाती है। ईमेल इंटरनेट की एक सेवा है जिसका पूरा नाम है इलेक्ट्रॉनिक मेल। ईमेल दो सब सिस्टम यानी कि यूजर एजेंट और मैसेज ट्रांसफ़र एजेंट से निर्मित होता है। ईमेल का विकास अमेरिकी वैज्ञानिक रे टॉमन टॉमलिंसन द्वारा किया गया था।
ईमेल जो है संदेश के साथ audio, video, text, photo file संलग्न करके भेजा जा सकता है, जिसे अटैचमेंट कहा जाता है। ईमेल सर्वर प्रत्येक ईमेल खाताधारी को निश्चित स्मृति यानी कि फिक्स मेमोरी प्रदान करता है, जिसे मेल बॉक्स कहते हैं। इंटरनेट पर ईमेल का संदेश प्राप्त करने के लिए पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल का प्रयोग होता है तथा मैसेज को भेजने के लिए सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का प्रयोग होता है, यानी कि एस एम टी पी। इसका फुल फॉर्म है simple mail transfer protocol. Email प्रेषक द्वारा भेजे गए <coughs> सॉरी ईमेल का प्राप्तकर्ता रिसीवर के पास न पहुंचकर मध्य में ही विलुप्त हो जाना ईमेल बाउंसिंग कहलाता है, ठीक है। ईमेल एड्रेस किसी विशेष मशीन का नहीं अपितु अपितु जो है व्यक्ति विशेष का होता है। प्रत्येक उप, उपयोगकर्ता का ईमेल पता होता है, भिन्न भिन्न होता है, ठीक है। ईमेल ईमेल में प्रत्येक उपयोगकर्ता के पास अपना नाम तथा पासवर्ड होता है। ईमेल एड्रेस के मुख्यतः दो भाग होते हैं, पहला उपयोगकर्ता का नाम, दूसरा होस्ट का नाम अथवा सर्वर का नाम, ठीक है। उपयुक्त दोनों भाग विशेष चिन्ह द्वारा जो है एट the rate लगा लगा द्वारा इसको जुड़ा होता है, ठीक है। <clears throat> ईमेल पता जो है प्रदान करने वाली प्रमुख वेबसाइट निम्न है, जहाँ जहाँ से ईमेल का पता प्राप्त होता है। पहला है W W dot Gmail dot com, दूसरा है W W dot Hotmail dot com, तीसरा है W W dot Rediffmail dot com. Email संदेश आस्की टेस्ट प्रारूप A S C I I text के बाइनरी डेटा से बनता है। आस्की एक मानक है जो कंप्यूटर की संरचना के भिन्न होने के बावजूद टेस्ट पढ़ने में सक्षम बनाते हैं। स्पैम, अनसोलिसिटेड बल्क मेल तथा जंक मेल के नाम से जो है जाना जाता है, ठीक है। इसे इसके द्वारा अवांछित ईमेल संदेशों को अनेक व्यक्तियों के ईमेल पते पर भेजा जाता है। वीडियो कॉन्फ्रेंस द्वारा दो या अधिक अलग दो या अधिक अलग अलग स्थानों पर स्थित व्यक्ति कंप्यूटर तथा इंटरनेट की सहायता से दृश्य श्रव्य यानी कि ऑडियो एंड वीडियो तथा कम्युनिकेशन संवाद कम्युनिकेशन जो है स्थापित कर सकते हैं, ठीक है। 1950 में जे एस बर्नेस द्वारा सोशल नेटवर्क शब्द का प्रचलन शुरू किया गया था और इसके द्वारा कंप्यूटर तथा इंटरनेट के माध्यम से विश्व में कहीं भी स्थित लोगों से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। कुछ प्रचलित सोशल नेटवर्क साइट निम्न है, उसको देखते हैं। सोशल नेटवर्क साइट में जो है फेसबुक आता है, ट्विटर है, याहू है, गूगल है, आर्कुट है, यूट्यूब है, ठीक है। ये सारे सोशल नेटवर्क साइट हैं। वायरस कंप्यूटर में स्थित छोटे छोटे प्रोग्राम होते हैं जो वायरस का विस्तारित रूप vital information resource under siege होता है, ठीक है। वायरस स्वयं निष्पादित प्रोग्राम होता है, यानी कि ऑटो एग्जीक्यूट होता है। एवं कंप्यूटर में प्रवेश प्रवेश करने के बाद कंप्यूटर की फाइलें एवं उससे कार्यप्रणाली को उसकी कार्यप्रणाली को जो है प्रभावित करते हैं। कंप्यूटर में वायरस फैलने का मुख्य कारण संक्रमित फ्लॉपी डिस्क, संक्रमित सीडी अथवा संक्रमित पेन ड्राइव होता है। क्रीपर वायरस को सर्वप्रथम उन्नीस सौ इकहत्तर में विकसित किया गया था।
ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट अर्थात जीआईएफ में आठ बिट कलर इमेज का प्रयोग होता है। बिट मैप ग्राफिक्स में चित्र या रेखा चित्र को बिट अथवा पिक्सल में विभाजित कर कंप्यूटर में संचित किया जाता है। वर्ष 2006 में जो है जैक डॉर्सी द्वारा ट्विटर की स्थापना की गई और इसमें उपयोगकर्ता को ऑथर कहा जाता है और इसे माइक्रो ब्लॉगिंग भी कहा जाता है, ठीक है। वर्ष 2005 में पेपल की स्थापना हुई। कंपनी के तीन व्यक्तियों चाड हर्ली, स्टीव चेन तथा जावेद करीम द्वारा यूट्यूब का प्रारंभ किया गया, ठीक है। पर्सनल ब्लॉगिंग का जनक जो है वो जस्टिन हॉल को कहा जाता है। Father of personal blogging Justin Hall को कहते हैं। कंप्यूटर नेटवर्किंग में उपयोग किए जाने वाले विभिन्न हार्डवेयर उपकरण या डिवाइस हैं कंप्यूटर नेटवर्किंग टूल कहलाते हैं, जैसे कि हब है, रिपीटर है, स्विच है, राउटर है, ब्रिज है, गेटवे आदि होता है, ठीक है। कंप्यूटर नेटवर्किंग को दो या दो से अधिक कंप्यूटर नेटवर्क को विभिन्न संचार माध्यमों द्वारा आपस में जोड़कर उनके मध्य डाटा व सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है, ठीक है। लैन एक ऐसा कंप्यूटर नेटवर्क है जो भौतिक रूप से दो या अधिक कंप्यूटर को भौगोलिक दृष्टि से जो है एक सीमित क्षेत्र यानी कि एक से दस किलोमीटर में जोड़ता है। इसी कारण यह लोकल एरिया नेटवर्क कहलाता है, ठीक है। लैन घर यानी कि लैन जो है घर, कार्यालय, भवनों का छोटा समूह, फैक्ट्री, स्कूल, विश्वविद्यालय, कैंपस में कुछ किलोमीटर तक क्षेत्र ही फैला रहता है, ठीक है। वर्तमान लैन ईथरनेट तकनीक पर आधारित होता है। लैन में प्रयोग होने वाली दो युक्तियाँ निम्न हैं, दो नहीं, लैन में प्रयोग होने वाली युक्तियाँ निम्न हैं। पहला है router, printer, adapter, data cable, hardware, software आदि। बस टोपोलॉजी, रिंग टोपोलॉजी और स्टार टोपोलॉजी सबसे सामान्य ये लैन टो, टो, टोपोलॉजी, ठीक है। लैन को मैन तथा वैन की तुलना में मैनेज करना बहुत आसान होता है, ठीक है। यानी कि लैन, मैन, वैन तीन होते हैं। मैन के अंतर्गत दो या दो से अधिक लोकल एरिया नेटवर्क एक साथ जुड़े होते हैं। ये होता है लैन का full form, local area network, ठीक है। मैन नेटवर्क होता है किसी बड़े भौगोलिक क्षेत्र जैसे कि शहर या कस्बा आदि को इस कंप्यूटरों को जोड़ने का एक नेटवर्क होता है और इसमें राउटर, स्विच और हब्स मिलकर जो है मैन का निर्माण करते हैं, ठीक है। मैन लगभग 100 किलोमीटर की परिधि में स्थित कंप्यूटरों का नेटवर्क होता है। मैन एक उच्च गति का नेटवर्क है जो वॉइस और डाटा को और इमेज को 200 मेगापिक्सल एमबी पर सेकंड की गति तक जो है इससे अधिक गति से आदान प्रदान कर सकता है, ठीक है। वैन की बात करें तो एक विस्तृत भौगोलिक क्षेत्र यानी कि लार्ज जियोग्राफिकल एरिया यानी कि एक देश, महाद्वीप या पूरे विश्व को में फैले कंप्यूटरों का नेटवर्क होता है, उसे वैन कहा जाता है, ठीक है। वैन नेटवर्क में जो है कंप्यूटर आपस में लीज लाइन या स्विच सर्किट यानी कि के द्वारा जुड़े होते हैं। इंटरनेट और बैंकों द्वारा प्रदत्त एटीएम सुविधा वैन का ही उदाहरण है, ठीक है।
अब कुछ नेटवर्क हैं और डेटा को स्थानांतरित करने की युक्ति। तो लाइन जो है वो ईथरनेट केबल्स या वाईफाई द्वारा स्थानांतरित होता है। मैन जो है ये मॉडेम तथा वायर या केबल के द्वारा स्थानांतरित होता है। वैन का वैन जो है ये ऑप्टिक वायर या माइक्रोवेव या सैटेलाइट द्वारा ये स्थानांतरित होता है। ईथरनेट जो है एक प्रकार का लोकप्रिय प्रोटोकॉल होता है जो लैन में उपयोग किया जाता है, यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क में प्रयोग किया जाता है। ईथरनेट जो है लैन में कंप्यूटरों को एक साथ जोड़ने की एक विधि है। ईथरनेट का विकास उन्नीस सौ तिहत्तर में बॉब मेटकॉफ द्वारा किया गया था। एक नेटवर्क में नोड्स का परस्पर संबंध के स्वरूप को नेटवर्क टोपोलॉजी कहा जाता है। नेटवर्क टोपोलॉजी यह निर्धारित करती है कि नेटवर्क के विभिन्न नोड किस प्रकार एक दूसरे से जुड़ेंगे तथा किस प्रकार एक दूसरे के संचार से स्थापित होंगे। टोपोलॉजी को निम्न भागों में बांटा जा सकता है, जैसे पहला है स्टार टोपोलॉजी, दूसरा है रिंग या सर्कुलर टोपोलॉजी, तीसरा है मेश टोपोलॉजी, चौथा है बस टोपोलॉजी, पांचवा है ट्री टोपोलॉजी। ठीक है, अब इसके बारे में एक एक करके जानेंगे। सबसे पहले जानते हैं स्टार टोपोलॉजी के बारे में। तो स्टार टोपोलॉजी जो है एक केंद्रीय नोड, सेंट्रल नोड होता है, जिसमें सभी अन्य जिसमें अन्य सभी नोड एक ही पाथ द्वारा जोड़े गए होते हैं। ठीक है, स्टार टोपोलॉजी डेटा प्रोसेसिंग या वॉइस संचार से जुड़े अधिकांश सूचना नेटवर्कों में प्रयोग किया जाता है। इससे इसका सबसे अच्छा उदाहरण जो है आई बी एम थ्री सिक्सटी है। स्टार टोपोलॉजी के लाभ क्या क्या होते हैं? तो इस टोपोलॉजी की सहायता से नेटवर्क को आसानी से बढ़ाया जा सकता है। नेटवर्क में कोई समस्या न आने पर नेटवर्क के किस युक्त यानी कि डिवाइस में कमी उसे आसानी से खोजा जा सकता है। स्टार टोपोलॉजी से हानि की बात करें तो नेटवर्क को सुचारू रूप से कार्यरत बनाए रखने के लिए अधिक केबल्स की आवश्यकता पड़ती है। यदि स्टार टोपोलॉजी में सेंट्रल नोड फेल हो जाए तो सारा नेटवर्क फेल हो जाता है। ठीक है, ये तो ये दो हानियाँ हो गई। अब देखेंगे रिंग टोपोलॉजी की बात। तो रिंग टोपोलॉजी की संरचना जो है अंगूठी या गोलाकार रूप में होती है। रिंग टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड जो है दो नोड से जुड़े होते हैं और इसलिए प्रत्येक नोड या डिवाइस में दो एन आई सी कार्ड लगे होते हैं। रिंग टोपोलॉजी में डाटा का प्रवाह जो है केवल एक ही दिशा में होता है। रिंग टोपोलॉजी के लाभ की बात करें तो रिंग टोपोलॉजी को स्थापित करने में कम खर्च आता है और यह नेटवर्क ट्रैफिक को बहुत कम कर देता है और यह नेटवर्क में अच्छी स्पीड प्रदान करता है। रिंग टोपोलॉजी की हानियों की बात करते हैं तो इस टोपोलॉजी में किसी भी नोड या डिवाइस में खराबी उत्पन्न होने पर संपूर्ण नेटवर्क खराब हो जाएगा तथा इसके किसी डिवाइस को कनेक्ट या डिसकनेक्ट करने पर सारा नेटवर्क जो है डिस्टर्ब हो जाता है। मेश टोपोलॉजी की बात करते हैं तो मेश टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड एक से अधिक नोड द्वारा जुड़ा होता है। यह पी पी नेटवर्क का विस्तार होता है। मेश टोपोलॉजी लंबी दूरी के नेटवर्किंग के लिए प्रयुक्त किया जाता है। इसके दो भागों में विभाजित किया जाता है इसे fully mesh topology, partial mesh topology. Mesh topology की बात करें इसके लाभ की, तो इसमें कौन सी डिवाइस या डिवाइस ख़राब है यह आसानी से पता किया पता किया जा सकता है और यह टोपोलॉजी अन्य टोपोलॉजी की ज़्यादा अपेक्षा सुरक्षित प्रदान करती है। इसमें सभी सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए कई पाथ उपलब्ध होते हैं।
और मेश टोपोलॉजी के हानि की बात करेंगे तो यह अन्य टोपोलॉजी की अपेक्षा महंगी होती है तथा इसके लिए बहुत सारी केबलों या एनआईसी कार्ड की आवश्यकता होती है, ठीक है। अगला है बस टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी की बात करें तो ये जो है बस टोपोलॉजी एक रैखिक टोपोलॉजी भी कहा जाता है, इसे लीनियर टोपोलॉजी भी कहते हैं। बस टोपोलॉजी में जो है सभी नोड्स या डिवाइस एक रैखिक केबल में जुड़े होते हैं। बस टोपोलॉजी में कोएक्सियल केबल का जो है प्रयोग किया जाता है और इस टोपोलॉजी का प्रयोग पारस्परिक डेटा संचार नेटवर्क में किया जाता है। इसके फायदे की बात करें तो इसमें अन्य टोपोलॉजी की अपेक्षा कम केबल की आवश्यकता होती है और यह टोपोलॉजी छोटे नेटवर्क के लिए प्रयुक्त होती है। हानि की बात करें तो यह टोपोलॉजी अन्य की अपेक्षा जो है इसकी गति बहुत कम होती है। इसमें केवल केबल खराब हो जाने पर सभी डिवाइसों का जो है नेटवर्क खराब हो जाता है। इसके बाद आता है ट्री टोपोलॉजी। ट्री टोपोलॉजी की बात करें तो बस टोपोलॉजी का एक रूप ही ट्री टोपोलॉजी भी होता है, अर्थात बस टोपोलॉजी और स्टार टोपोलॉजी का प्रयोग करके ट्री टोपोलॉजी का निर्माण करते हैं। ट्री टोपोलॉजी में ट्विस्टेड पेयर केबल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब इसके लाभ की बात करें तो अगर नेटवर्क में कोई कमी आ जाए तो इसको खोजना आसान होता है और अन्य टोपोलॉजी की अपेक्षा यह महंगी होती है। आईपी एड्रेस इंटरनेट सेवा प्रदाता यानी कि ISP internet server service provider, इसको आईएसपी कहते हैं, फुल फॉर्म इसका इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, के द्वारा जो है इंटरनेट से जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर या उपकरण को उसकी पहचान के लिए दिया जाने वाला जो है एक विशेष अंकीय पता होता है, ठीक है। संपूर्ण विश्व में इंटरनेट से जुड़े किन्हीं दो कंप्यूटर का आईपी एड्रेस एक समान नहीं हो सकता। आईपीवी फोर एक संख्यात्मक एड्रेस है जिसके बाइनरी बिट्स को एक डॉट द्वारा अलग किया जाता है। आईपीवी फोर एड्रेस का आकार जो है बत्तीस बिट या चार बाइट्स का होता है, ठीक है। आईपीवी फोर जो में चार संख्याएं सम्मिलित हैं जिनमें से प्रत्येक एक में एक से तीन अंक होते हैं, ठीक है। प्रत्येक में जो है एक से तीन अंक होते हैं। आईपीवी फोर में प्रत्येक संख्या या अंकों का समूह को अलग करने के लिए एकल डॉट का उपयोग किया जाता है और प्रत्येक चार संख्याएं जीरो से दो सौ पचपन तक के परास के रेंज में होती हैं, ठीक है। आईपीवी फोर में हेडर क्षेत्रों की संख्या बारह होती है। इस व्यवस्था में कुल दो की पावर बत्तीस I P address प्रदान किए जा सकते हैं, जैसे कि छाछठ एक सौ इकहत्तर पॉइंट दो सौ अड़तालीस पॉइंट एक सौ सत्तर। I P V six internet protocol का सबसे नवीनतम संस्करण है। I P V six का आकार जो है बिट इसका कितना होता है, एक सौ अट्ठाईस बिट्स या फिर सोलह बाइट्स का यह होता है। I P V six का अल्फा न्यूमेरिक एड्रेस है एक, जिसके बाइनरी बिट्स को एक कोलन द्वारा जो है अलग किया जाता है, ठीक है। आईएसपी यानी कि इंटरनेट सेवा प्रदाता द्वारा प्रदान किया जाने वाला यह पता जो कभी नहीं बदलता अर्थात अस्थायी रहता है, स्थैतिक आईपी एड्रेस कहलाता है, ठीक है। इंटरनेट सेवा प्रदाता द्वारा प्रदान किया जाने वाला वह पता जो बदलता रहता है उसे अस्थायी अस्थायी रहता है, अर्थात अस्थायी रहता है, उसे गतिक आईपी एड्रेस कहलाता है, ठीक है। डोमेन जो है किसी डोमेन डोमेन की बात करें, डोमेन किसी वेबसाइट का पता होता है जिसका उपयोग जो है उपयोगकर्ता तब करता है जब इंटरनेट पर किसी विशेष वेबसाइट को देखने की आवश्यकता हो। जैसे कि S S G C P dot com सामयिक समसामयिक घटना चक्र प्रकाशन की साइट है जिसमें डॉट कॉम डोमेन है, ठीक है। डोमेन नेम में अधिकतम तिरसठ करेक्टर हो सकते हैं, जिसमें अक्षर, संख्या, संयोजन हो सकता है और साथ में चार करेक्टर डोमेन एक्सटेंशन भी, जैसे कि dot net, dot O R G, dot com आदि की पहचान करने के लिए उपयोग किया जाता है। डोमेन नेम में वेबसाइट का नाम, एक्सटेंशन का नाम सम्मिलित होता है। डॉट द्वारा नाम और एक्सटेंशन को अलग किया जाता है। डोमेन यानी कि टीएलडी में डॉट के बाद लिखा जाने वाला अंतिम भाग किसी देश अथवा संगठन को प्रदर्शित करता है, जिसे टॉप लेवल डोमेन या फिर डोमेन सूचक कहते हैं, ठीक है। टॉप लेवल डोमेन एक्सटेंशन के कुछ लोकप्रिय उदाहरण निम्नोत हैं। डॉट कॉम जो होता है उसे कॉमर्शियल यानी व्यवसायिक कार्यों से संबंधित होता है। डॉट ई डी यू यानी एजुकेशनल शिक्षा से संबंधित होता है। डॉट ओ आर जी यानी कि ऑर्गेनाइजेशन संगठन से संबंधित होता है। डॉट जी ओ बी यानी कि गवर्नमेंट सरकारी कार्यों से संबंधित होता है। और डॉट एम आई एल यानी कि मिलिट्री सैन्य संगठन से संबंधित होता है। टॉप लेवल डोमेन जो है मुख्यतः दो प्रकार का होता है। पहला है जेनेरिक टॉप लेवल डोमेन यानी कि जी टी एल डी और दूसरा country code top level domain यानी कि C C T L D. Generic top level domain की बात करें तो ये इस डोमेन नेम द्वारा किसी संगठन आदि को प्रदर्शित किया जाता है। इसमें तीन या तीन से अधिक करेक्टर हो सकते हैं। उदाहरण की बात करें तो डॉट सी ओ एम यानी कि कॉमर्शियल या व्यवसायिक, dot E A E I R O A E R O यानी कि एरो ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री, ठीक है, डॉट बी आई जी यानी कि businessman, dot E D U यानी कि education, dot O R G यानी कि ऑर्गेनाइजेशन, डॉट जी ओ बी यानी कि dot governmental, dot G O B का मान मतलब गवर्नमेंटल होता है। Country country code top level domain की बात करें तो इस डोमेन नेम द्वारा जो है किसी देश को प्रदर्शित किया जाता है। जैसे डॉट इन यानी कि इंडिया की बात हो रही है, डॉट यू एस यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की बात, डॉट डी के यानी कि डच की बात हो रही है, डॉट सी यानी कि कनाडा की बात हो रही है, डॉट ए टी यानी कि ऑस्ट्रिया की बात हो रही है। तो इस तरीके से ये व्यक्त किया जाता है। ऐसे भौतिक माध्यम जिनके द्वारा <clears throat> एक कंप्यूटर से भेजी जाने वाली सूचना एवं संकेत नेटवर्क में जुड़े हुए दूसरे कंप्यूटर तक पहुंचाई जा सकती है, संचार माध्यम कहलाते हैं। संचार माध्यम प्रायः जो है दो प्रकार का होता है। पहला होता है तार युक्त संचार माध्यम यानी कि वायर्ड कम्युनिकेशन मीडियम, दूसरा होता है बेतार संचार माध्यम यानी कि वायरलेस कम्युनिकेशन मीडियम, ठीक है। तार युक्त संचार माध्यम के अंतर्गत की बात करें तो धातु या फाइबर के बने हुए तार आते हैं जो विद्युत संकेतों अथवा प्रकाशीय संकेतों के रूप में डेटा या सूचना के उपकरण को जो है एक दूसरे से दूसरे से उपकरण तक पहुंचाते हैं, जैसे कि युग्म तार, कोएक्सियल केबल और प्रकाशीय तंत्र यानी कि फाइबर ऑप्टिकल केबल।
युग्म तार जो है आपस में लिपटे हुए तांबे के बने दो तार होते हैं जिन पर कुचालकों की परत चढ़ी होती है और ये तार ऐसा संतुलित माध्यम बनाते हैं जिससे केबल में अधिक शोर न हो। युग्म तार संकेतों को रिपीटर के बिना एक किलोमीटर की दूरी तक ले जाने में सक्षम होते हैं। कोएक्सियल केबल में केंद्रीय ठोस चालक के बाहरी आवरण पर चालक तार की जाली बनी रहती है और दोनों के बीच प्लास्टिक का कुचालक बना रहता है। तार की जाली या सील्ड भी कुचालक से ढकी रहती है। कोएक्सियल केबल की बैंडविड्थ जो होती है 300 से 400 एम एम एच के बराबर होती है, ठीक है, तक होती है और निम्न बिट त्रुटि दर जो है के साथ उच्च गति डेटा संचार की सुविधा प्रदान करता है। प्रकाशीय तंत्र जो है प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। प्रकाशीय तंत्र जो है तकनीक में तंतु या फाइबर माध्यम सिलिका या कांच अथवा प्लास्टिक से मिलकर बना बहुत ही पतला तंतु लगभग बाल के आकार का होता है तथा संकेत प्रकाश के स्पंदों से मिलकर बना होता है। प्रकाशीय तंतु जो है लचीला और पारदर्शी होता है। ईथरनेट केबल की बात करें तो ईथरनेट केबल द्वारा कंप्यूटर और नेटवर्क युक्तियों को जैसे मॉडेम, स्विच, राउटर, टेलीफोन आदि को स्थानीय नेटवर्क यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क यानी कि एल ए एन लैन के भीतर परस्पर जोड़ा जाता है, ठीक है। एफ टी टी एच एक ऐसी तकनीक है, टेक्नोलॉजी है जिसमें प्रकाशीय तंतु केबल को केंद्रीय बिंदु से उपयोगकर्ता के ऑफिस या घर तक पहुंचाया जाता है। एफ टी टी एच निर्बाध या उच्च गति सेवा इंटरनेट सेवा प्रदान करता है। एफ टी टी एच विश्वसनीय, मापनीय और सुरक्षित होता है। एफ टी टी एच जो है सौ मेगा एम बी पर सेकंड की डेटा गति वाली इंटरनेट सेवा प्रदान की जा सकती, प्राप्त की जा सकती है। बेतार संचार माध्यमों के द्वारा डेटा तथा सूचना तरंगों के रूप में एक उपकरण दूसरे उपकरण तक पहुंचाई जाती है। बेतार तार बेतार संचार माध्यम तकनीक के रेडियो तरंगें और रक्त किरणों के उपयोग करके कम दूरी के लिए नेटवर्क स्थापित कर डेटा का आदान प्रदान करते हैं। संचार उपग्रह एक बेतार संचार के माध्यम है जो सुदूर प्रदेशों और संचार के संसार के किसी भी स्थान में संचार उपलब्ध कराने के सक्षम होता है, ठीक है। <clears throat> वाईफाई एक बेतार लोकल एरिया नेटवर्क है जो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ यू एच एफ यानी कि अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी तथा 5 गीगाहर्ट्ज़ H S S H F यानी कि सुपर हाई फ्रीक्वेंसी की रेडियो तरंगों के माध्यम से किसी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण को डेटा का आदान प्रदान अथवा इंटरनेट से जुड़ने की सुविधा प्रदान करती है, ठीक है।
अब हम आगे बात करेंगे कंप्यूटर विविध के बारे में और आंकड़े संचालन की गति को मापने की इकाई को जो है बाइट्स पर सेकंड कहते हैं। सिलिकॉन एक सेमीकंडक्टर होता है और इसका प्रयोग कंप्यूटर के चिप बनाने में किया जाता है। डेटा प्रोसेस के लिए कंप्यूटर जो है बाइनरी भाषा का उपयोग करता है। एक व्यक्ति जो अपनी विशेषज्ञता से दूसरे लोगों के कंप्यूटर को एक्सेस करते हुए अवैध रूप से जानकारी प्राप्त करता है या नुकसान पहुंचाता है उसे क्या कहते हैं? हैकर कहा जाता है, ठीक है। अगला पॉइंट है कंप्यूटर टाइपिंग में अपनी त्रुटि को तुरंत पलटने के लिए अंडू कमांड का प्रयोग करते हैं, ठीक है।
आईएसपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। माइक्रोसॉफ्ट जो है एएसपी प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है। इंटरनेट से एक फाइल को आपके कंप्यूटर में स्थानांतरित करने की प्रक्रिया को जो है डाउनलोडिंग कहा जाता है। वर्ड प्रोसेसिंग, स्प्रेडशीट और फोटो एडिटिंग जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण होता है। किसी क्रिमिनल कंप्यूटर से हटा दिए गए एक क्षतिग्रस्त फाइलों को वापस पढ़ पाने व पढ़ने की क्षमता जो है कानून प्रवर्तन विशिष्टता का एक उदाहरण है, जिसे कंप्यूटर फोरेंसिक्स कहा जाता है। ठीक है, पर्सनल कंप्यूटर को जो है नेटवर्क का रूप देने के लिए एक साथ संयोजित किया जा सकता है। अगला पॉइंट है डीवीडी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क इसका फुल फॉर्म होता है डीवीडी का। इंटरनेट से खाते जोड़ने की प्रक्रिया को जो है साइन इन कहा जाता है। अ, इंटरनेट में एक होस्ट दूसरे होस्ट को आईपी एड्रेस द्वारा ढूंढ पाता है। वेबसाइट जो है किसी निर्दिष्ट कंपनी के स्वामित्व में स्थित सूचना स्थल को कहते हैं। वेब पेज बनाने के लिए टेक्स्ट एडिटर में लिखे गए एचटीएमएल, ठीक है, संकेत को एचटीएमएल कोडिंग टैग्स कहा जाता है। एचटीएमएल का फुल फॉर्म आप लोग कमेंट में बताइए क्या होता है। एमसीए का पूरा नाम या फुल फॉर्म होता है मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन। ठीक है, ये एक कोर्स होता है। कंप्यूटर का वर्ड मेमोरी जो है स्टोरेज से संबंधित है। मिनी कंप्यूटर जो है पर्सनल कंप्यूटर का उदाहरण है। पेस एक सुपर कंप्यूटर है जिसका निर्माण जो है डीआरडीओ द्वारा किया गया है। ठीक है, पद डीएनएस का अभिप्राय है डोमेन नेम सिस्टम। ठीक है, यानी कि डीएनएस का फुल फॉर्म है डोमेन नेम सिस्टम। आईवीआर का फुल फॉर्म है इंटरैक्टिव वॉइस रिस्पॉन्स। ठीक है, ये जितने भी फुल फॉर्म है इस ये जरूर पूछे जाते हैं एग्जाम में, ये आप लोग इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। द्वितीय पीढ़ी कंप्यूटर में मुख्य इलेक्ट्रॉनिक अवयव के रूप में ट्रांजिस्टर का प्रयोग होता था। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जा चुका है एग्जाम में। ठीक है, सीडीएमए का फुल फॉर्म है कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला है पॉइंट, कैलेंडर से संबंध संबद्ध वाई टू के एक कंप्यूटर प्रोग्राम समस्या थी जिसे मिलेनियम बग कहते थे। ठीक है, यू आई डी ए आई जो है आधार से संबंधित होने के कारण प्रसिद्ध है। ओ सी आर का अर्थ होता है ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। ठीक है, रिकॉग्निशन। ईमेल एड्रेस के दो भाग होते हैं, एक यूजर नेम और एक डोमेन नेम। कंप्यूटर के मॉनिटर का पर संकेतक यानी कि पॉइंटर हाथ का आकार ले लेता है जब यह हाइपरलिंक पर होता है। ठीक है, अगला पॉइंट है प्रथम जनरेशन कंप्यूटर की विशिष्टता क्या थी, तो उसको वैक्यूम ट्यूब के उपयोग से करते थे, इसलिए प्रथम जनरेशन में। और द्वितीय जनरेशन में जो है अभी ऊपर मैंने बताया कि द्वितीय जनरेशन में जो है किसके उपयोग के साथ होता था, तो इसमें होता था ट्रांजिस्टर का प्रयोग। तो प्रथम और द्वितीय ये आपको याद रखना है, इसके बाद तृतीय के भी याद रखना है, चतुर्थ के भी याद रखना है। सर्वर कंप्यूटर क्या है, तो जो नेटवर्क से संयोजित दूसरे कंप्यूटर को स्रोत प्रदान करते हों। यदि पहले से सेव की गई फाइल में कुछ बदलाव किया जाए तो बदलाव के स्टोर को स्टोर करने के लिए पुनः सेव करना चाहिए। कंप्यूटर एवं इंटरनेट का सेव उपयोग करने वाले एवं इनका उपयोग न करने वाले लोगों के बीच का अंतर जो होता है वो डिजिटल डिवाइड कहलाता है। स्टोरेज जो बिजली बंद होने के बाद डेटा स्टोर करता या रखता है उसे नॉन वोलाटाइल स्टोरेज कहते हैं। किसी कंप्यूटर का सीपीयू जो होता है कंट्रोल मेमोरी और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिटों से संश्लिष्ट होता है। ठीक है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट यानी कि ए एल यू इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं और इसका फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिकल सॉरी लॉजिक यूनिट। ठीक है, कंप्यूटर की संपादन क्षमता को जो है मापने की इकाई क्या कहती है? एम आई पी एस यानी कि मिलियन इंस्ट्रक्शन प्रति सेकंड से कंप्यूटर की क्षमता को मापते हैं। कंप्यूटर डाटाबेस में संचित पाठ एवं चित्रमय सूचना को जो है विधि यानी सिस्टम टेलीफोन नेटवर्क के माध्यम से टेलीफोन पर्दे पर प्रदर्शित करने के लिए संप्रेषित करती है, उसका नाम क्या होता है? Video conferencing. Computer parlance के संदर्भ में चिप ज्वेलरी का अर्थ अर्धचालक से होता है यानी कि सेमी कंडक्टर से होता है। रेडियो ट्रांसमिशन में एफएम से क्या अभिप्राय है? तो एफएम का फुल फॉर्म होता है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। प्राथमिक कुंजी ऐसी कुंजी ऐसी की है जो अद्वितीय आंकड़ा संचय सारणियों में जो है अभिलेख को पहचानती है, ठीक है। संबंध परक आंकड़ा संचय जो होता है बहु सारणियों यानी कि मल्टीपल टेबल्स पर आधारित आंकड़ा संचय है, ठीक है। जबकि नेटवर्क आंकड़ा संचय में आंकड़े संजाल में व्यवस्थित होते हैं, वह फ्लैट फाइल एकल सारणी पर आधारित होती है। आंकड़ा संचिका जो विस्तृत पर्ण का उपयोग करके निर्मित है कार्यशीट कहलाती है। अगला पॉइंट है विंडोज प्रचालन यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम में कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट के विवरण प्राप्त करने के लिए प्रलेख को आइकॉन से को क्लिक करना चाहिए। माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन द्वारा लोकप्रिय विस्तृत पर्ण यानी स्प्रेडशीट का जो क्रमादेश है उसका एम एक्स एक्सेल है, ठीक है। एम एस वर्ड जो है टूल बार सक्रिय प्रलेख प्रदर्शन के वर्धन के या समानयन में मदद करता है। एम एस आउटलुक वह प्रक्रिया सामग्री अनुप्रयोग है जो अपने ही कार्यालय में लोगों से सूचना प्रदान करने या बांटने के लिए प्रयुक्त होता है। डॉस, यूनिक्स और विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं, यानी कि ये इंपॉर्टेंट, ठीक है। पूछा जाता है कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं, तो डॉस होता है, यूनिक्स होता है और विंडोज भी ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। जबकि एम एस वर्ड जो है ये वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होता है, ये जो है आ, क्या कहते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है एम एस वर्ड, ठीक है। अगला पॉइंट है एम एस एक्सेल में किसी आंकड़े को वर्णानुक्रम से आरोही क्रम या अवरोही क्रम में पुनर्व्यवस्थित करने में मदद करने वाला जो होता है वो आदेश या निर्देश आंकड़ा सॉर्ट यानी कि निर्देश आंकड़ा सॉर्ट कहलाता है, ठीक है। किसी कंप्यूटर में जो है कंपाइलर होता है और यह एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। इंपॉर्टेंट है कंपाइलर के बारे में, इससे क्वेश्चन बनते हैं। अगला अगला पॉइंट है सीपीयू को मुख्य मेमोरी से जोड़ने वाले तारों के समूह को जो है एड्रेस बस कहते हैं। एंटर पर्सनल कंप्यूटर की कुंजी पटल की कुंजी है, किंतु परंपरागत टाइपराइटरों में यह उपलब्ध नहीं है। आईटी का विस्तृत रूप है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ठीक है। एक कॉम्पैक्ट डिस्क यानी कि सीडी में ऑप्टिकल प्रकार की डाटा भंडारण होती है, ठीक है। डाटाबेस जो है रिकॉर्डों का कलेक्शन होता है और कंप्यूटर में आईसी का अर्थ होता है इंटीग्रेटेड सर्किट, इंपॉर्टेंट है। कंप्यूटर में पासवर्ड जो है तंत्र के अनाधिकृत अभिगमन से सुरक्षा करता है। कंप्यूटर के संबंध में जो है रोम का फुल फॉर्म बनता है read only memory. C O D O S का फुल फॉर्म है डिस्क संचालन प्रणाली, ठीक है। इंटरनेट एक्सप्लोरर जो है एक ब्रेव वेब ब्राउजर है, ठीक है। मन कंप्यूटर का मॉनिटर जो है एक आउटपुट साधन का उदाहरण होता है। लैपटॉप जो है मिनी कंप्यूटर का उदाहरण है। सी डैक का अर्थ होता है centre for development and advanced computing, ठीक है। एम पी थ्री फाइल एक हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है, सॉफ्टवेयर होता है। ईमेल भेजना जो है पत्र लिखने के समान होता है। शॉर्टकट डेस्कटॉप पर प्रयोक्ता को प्रोग्राम या फाइल तक तुरंत पहुंचाता है। Microsoft Office, Android, Excel, PowerPoint, Word में से एंड्रॉयड भिन्न प्रकार का है, ठीक है। यानी कि मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है वो एंड्रॉयड होता है, बाकी एक्सेल, पावर पॉइंट, वर्ड जो है ये सारे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के सॉफ्टवेयर हैं। एलईडी, एलसीडी और सीआरटी मॉनिटर के विभिन्न रूप के संबंधित नाम हैं।
सीपीयू कंप्यूटर के मस्तिष्क के रूप में काम करता है, ये इंपॉर्टेंट है पॉइंट, ठीक है। सीपीयू जो है वो मस्तिष्क के, सॉरी, कंप्यूटर के मस्तिष्क के रूप में कार्य करता है। यूनिक्स, एमएस डॉस, वाइवो, विंडोज में से वाइवो जो है कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, बाकी यूनिक्स, एमएस डॉस, विंडोज जो है कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम है। एक्सेल, वर्ड, आउटलुक और इम्प्रेस में से इम्प्रेस प्रोग्राम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का पैकेज का भाग नहीं है, ठीक है। कंप्यूटर जो कंपनी जो है एप्पल के संस्थापक कौन है, तो स्टीव जॉब्स हैं। यूपीएस, सीपीयू और यूएसबी रैम में जो है कंप्यूटर मेमोरी को निर्देशित करने के लिए रैम शब्द का उपयोग होता है, ठीक है। हार्डवेयर का संबंध जो है कंप्यूटर से होता है। फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग हैं। एलईडी का पूर्ण रूप होता है light emitting diode. Computer mouse का आविष्कार जो है डगलस एंजलबर्ट ने कंप्यूटर माउस का आविष्कार किया था। कंप्यूटर से हटाया गया डाटा जो है डिस्क पर तब तक रहता है जब तक कि रिसाइकिल बिन को खाली न किया जाए। कंप्यूटर के मॉनिटर पर टिमटिमा टिमटिमाता हुआ ब्लिंकिंग लकीर टाइप किए गए अक्षरों में आपकी स्थिति को दर्शाता है और उसे क्या कहते हैं, कर्सर कहते हैं। DBMS database management system, ठीक है, इसका फुल फॉर्म बनता है डीबीएमएस का, इंपॉर्टेंट है। निर्गत यानी कि आउटपुट साधन जो होता है आंकड़े देखना और प्रिंट करना संभव बनाते हैं, ठीक है। डाटा मैट्रिक्स, इंकजेट और लेजर जो है प्रिंटर के प्रकार होते हैं। कंप्यूटर वर्ल्ड में जो है पेन ड्राइव डाटा स्टोरेज का माध्यम होता है। फेसबुक, ट्विटर, आर्कुट और ओपेरा में जो है ओपेरा एक सोशल नेटवर्किंग साइट नहीं है, बाकी फेसबुक, ट्विटर, आर्कुट और यूट्यूब जो है ये सारे सोशल साइट नेटवर्क हैं, ठीक है। तो ये था कंप्यूटर का पूर्ण रूप जो जीएस की घटना चक्र में बुक में लेखपाल के लिए स्पेशल दिया गया था, जिसका डिस्कशन हुआ। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि नया वीडियो अपलोड हो तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। और साथ में अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। और आप कमेंट करके अपना फीडबैक भी दे सकते हैं, आपको अगले वाले वीडियो में आपको क्या चाहिए, ठीक है। तो आज के वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट दिन, तब तक के लिए थैंक यू.